कंद आने वाली है परसवर उसके लिए मैं तो बनाने जा रही हूं तिल और गुड के शॉप टर नरहम और मुह में जाते घुल जाने वाले तिल और गुड के लड़ू की रेशिपी ना तो बेकिंग पॉड़र पड़ेगा और ना ही पड़ेगा बेकिंग सॉडर बिलकुल सि रेशिपी को देकर बड़ी आसान और सिंपल आसे बना जाकती हो नमस्कार फ्रेंड मैं हुस्तंगीतार आपका बहुत बहुत शागत करती हूं आपकी अपनी रश्वय में आशा करती हूं आज की रेशिपी आपके लिए हेल्प फुल होगी अच्छी लगे तो इसे लाइक बना लेते हैं सिंपल और आसान तरीके से देगे कितने शॉप्ट और नरम बने हैं ऐसे आपके भी बनेंगे बिलिकुल भी कोई भी मिस्टेक नहीं होगी पार्च मिनट में लड़्डू बन के थायर भी हो जाएंगे तो भार्षी खरीदने से अच्छा अपने घर पर बना के लिए तो इसको बनाने के लिए हमें चाहिं यह दियान रखने हैं मात्रा बराबर होनी चाहिए ना कि गुड्ट होना चाहिए तिल हमने सब्सक्राइब दोनों चीजों को बड़ाबर मेजर में चलते हैं गैस की तरफ सबसे पहले हम तिल को रोष्ट करेंगे गैस कपले मध्यम पर रखेंगे दीमियाज भी लगा अतार कंटिनुई इसको चलाते रहेंगे तिल में अपना ही एगनेटी फ्लेवर होता है और इसको ह जाते हैं तो थोड़ा बहुत इसका श्वभावी रहता है जादा निभूनने जैसे से इस मैसे चटकनी के आवाज आने लगेगी ना बस पहले आप पैन को गरम कर दीजेगा गैस का फ्लम्पी को लोग पीकर दीजेगा लगा अतार्पन चलाते रहें देखें चटकनी लग जाली पे छोड़ देंगे तब तक हम आगे के फ्रोसेस कर लेते हैं तो यह भी ठंडे हो जाएंगे तो वही पैन है पैन भी गरम है इसमें तिल लगे हैं तो मैं टीशु पेपर से इस तरीके से साफ लिए हूँ पैन भी गरम है इसमें लेंगे एक चमच के पराबर आपर गी तुरंत यहां पर मेल्ट हो गया तो इसमें डाल देते हैं अपना ये गुड़ के छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिएगा पानी का इस्तमाल बिल्कुल भी नहीं करना है आप चिक्की बना रहे हो या फिर आप रेब्डी बना रहे हो या लड्डू बना रहे हो किसी त चुटिंगे चाहे तो बेकिंग पॉड़र टालो बेकिंग सोडा डालो आज हम ना तो बेकिंग पॉड़र का इस्तिमाल करें ना तो बेकिंग सोडा बस देखे हमने जैसे घी में यहां पर गुड़ डाला वैसे यह मेल्ट होने लगा जैसे मेल्ट होगा पतला भी होता जा बनाते हैं या फिर रेवली बनाते हैं कुछ दिन पहले मैंने रेवली के रेशिपी भी आपके साथ की हुई है तो उन दोनों रेशिपियों में और तील और गुड के जो लड्डू आज हम बना रहे हैं उसमें काफी डिफरेंट है लड्डू बनाने के लिए हमें गुड को जादा बिल्कुल भी नहीं अक्षा पकाना है इसके लिए हमें थोड़ा सब गुड को मैल्ट करना होता है एक बास जैसे इसमें से हलके से भबल निकलने लगते हैं गैस का फ्लेम तुरंती बंद कर देना है नहीं तो यहां पर लड्डू हैं हाड हो जाएंगे हम बेकिंग बेकिंग पॉर्डर का इस्तेमाल किया था अब हमें यहां पर एक प्लास्टिक शीट इसमें गी ग्रीश करेंगे बढ़ आधा यह प्लास्टिक शीट जो हमने यहां पर गी से क्रीश कर रहें कि इसमें डाल देते अपना जे गुड और तिलॉला मिस्रान लड्डू बनाने इस शीट को सेम तरीके से उठाएंगे थोड़ा से थपता पाना है दो से चार बार आप इस तरीके से तिल और गुड का जो मिस्रान है भी बहुत जाता करम है हमारा हाथ जो सेन नी कर पाएंगे इसलिए हम यहां पर प्लास्टिक शीट की साइटा ले रहे हैं बस दो से चा जितने बड़े चोटे साइज में आपको बनाने हो इस तरीके से आपर तो लीजेगा और लोगों के भी यहां पर साइटा ले सकते हो नहीं तो नॉर्मल भी बन जाते हैं कई मात्रव में बन जाते हैं बूंदी के लड़ बनते हैं उसी तरीके चार भी बहुत जाता साउब नरम होते हैं खानी में इनको 15 दिन मेहना साल कभी तक भी रखोगे आप तप तक के इतने शॉब्ट नरम रहेंगे बस पानी का इस्तमाल नहीं करना होगा हातों में बड़ी आसानी से बन जाते हैं तो आपके भी बनिंग के देखा होगा आपने हमने बेकिंग पॉडर बेकिं के तरीड वहीं आपके बने थे लोडू बनारे थोड़ जोड़ा सर फैल रहे होगा तक हम इन फैल यवज़ां से ख मांस पहते होगा पर्फेक्ट है रहेंगे लिए ना की तल़ और गूरो के मभी बनाना घर पर है न simple कितना simple और आजान है देखे आपके भी बनेंगे perfect पहली बार में यदि आपको बिल्कुल भी नहीं आते तिलर गुड के लड़ा बनाना तो पड़ी आजानी से आपergा सकते और मेरी recipe को देखें तो आपको बिल्कुल भी याँपर करना है और किस तरीके से हम बनाएंगे सानिंग कैसे आएगे आपके लड्डू में परफेक्ट बनेंगे एक साल तक भी इनको इस्टोर करोगे तो इतने शॉप्टा नरम मुलायम बने रहेंगे हमने इनको तोड़ के भी देख लिया है अंदर से इसका स्वाद भार से शॉप्ट है मुलायम है और अंदर से क्रंची होंगे क्योंकि अच्छे से रोष्ट किया है तो रोष्टेट नटीव फ्लेबर में इससे अच्छे लड्डू की रेसिपी होई नहीं सकती आशा करती हू करें लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं यह कैसी नेक्सी रेसिपी के साथ अपना कीमती समय देने के लिए बहुत-बहुत धनवाद थेंक्यू सो मज़ अच्छ अच्छ